दिल्ली में इन दिनों मुख्यमंत्री का आवास सुर्खियों का केंद्र बना हुआ है। एक तरफ bjp सीएम आवास को शीश महल कहकर बोल रही है, तो दूसरी ओर आम आदमी पार्टी ने दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल पर सीएम आवास की जासूसी करने का आरोप लगाया है। दिल्ली सरकार में मंत्री सौरभ भारद्वाज ने कहा कि सीएम अरविंद केजरीवाल की सुरक्षा में कई बार चूक हुई है, नतीजन उन पर कई बार हमले भी हुए हैं।
दुख की बात है कि एक लोकप्रिय जननेता की सुरक्षा के साथ समय समय पर चूक होती आई है और कई बार अरविंद केजरीवाल जी के ऊपर हमले हुए हैं। राज्य की पुलिस की जिम्मेदारी होती है कि अपनी जनता की सुरक्षा करे। दुख की बात यह है कि जनता तो छोड़िए, दिल्ली पुलिस मुख्यमंत्री को भी सुरक्षित नहीं रख पा रही है। पिछले दिनों मुख्यमंत्री जी के आवास के बाहर एक ड्रोन उड़ता हुआ दिखाई दिया।
वहीं bjp ने सीएम अरविंद केजरीवाल के आवास के बाहर पिछले पाँच दिनों से धरना प्रदर्शन कर रही है। bjp का कहना है कि अरविंद केजरीवाल खुद दागी नेता हैं और उन्होंने खुद के लिए सेवन स्टार सुविधाएं बनाने का काम किया है।
कि एक है नैतिक दोगलापन और दूसरा है कानूनी तौर पर कानून का उल्लंघन। तो नैतिक दोगलापन केजरीवाल जी के व्यवहार में साबित होता है कि एक तरफ उन्होंने कहा था कि मैं बहुत ऑस्टियर साधारण जिंदगी जीऊंगा, घोड़ा गाड़ी बंगला नहीं लूंगा, और उन्होंने वो सब केवल लिया नहीं बल्कि अपने लिए सेवन स्टार फैसिलिटी बनाने का काम किया।
साथ ही अरविंद केजरीवाल के आवास की जासूसी को लेकर आप नेता संजय सिंह और राघव चड्ढा ने दिल्ली के पुलिस कमिश्नर को एक पत्र भी लिखा है। बता दें, हाल ही में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के आवास को लेकर एक रिपोर्ट सामने आई थी, जिसमें बताया गया था कि उन्होंने अपने सरकारी आवास के रेनोवेशन में करीब पैंतालीस करोड़ रुपए खर्च किए थे। कर्नाटक चुनाव की तारीख जैसे जैसे नजदीक आती जा रही है, वैसे वैसे बयानों के तीर और भी तीखे होते जा रहे हैं। कर्नाटक चुनाव को लेकर congress और bjp ने अपने बड़े बड़े नेताओं को प्रचार में उतार दिया है। लिहाजा congress की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा जनसभा करते हुए bjp पर चालीस फीसदी का कमीशन लेने का आरोप लगाया है।
तो अपनी क्या ये दुख की बात नहीं है और ये शर्म की बात नहीं है कि जो कर्नाटका प्रदेश की bjp सरकार है वो चालीस परसेंट सरकारा के नाम से प्रसिद्ध हुई है। और ये नाम किसी दूसरी पार्टी ने नहीं दिया, ये प्रदेश के कॉन्ट्रैक्टर्स ने दिया। प्रदेश के कॉन्ट्रैक्टर्स जो आत्महत्या करने लगे क्योंकि उन्होंने कहा कि उनको इतनी घूस देनी पड़ती है सरकार को कि कमाने।
वहीं bjp नेता गौरव भाटिया ने congress को उन्हीं के घोषणा पत्र को लेकर निशाना साधा और कहा कि कर्नाटक के लोग हनुमान चालीसा का पाठ कर रहे हैं और congress का घोषणा पत्र जला रहे हैं।
Manifesto, which is so communal in nature that hatred, venom is dripping from that manifesto. How dare you insult Lord Hanuman? किसमें इतना दम है कि भगवान बजरंग बली पर बैन लगा देगा? कौन सा राजनीतिक दल है जो हिंदुओं से इतनी नफरत करता है कि हर चुनाव में केवल सत्ता पाने के लिए आप सबकी भावनाओं से खेलेंगे?
तो दूसरी ओर congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पर निशाना साधा और कहा कि कर्नाटक के लोग शांतिप्रिय होते हैं, bjp केवल यहां का माहौल खराब करने आई है।
ಆದ್ರೆ ಯಾಕೆ ನಮ್ಮ ಶಾ ಅವ್ರು ಮೋ ನಮ್ಮ ಶಾ ಅವ್ರು ಹೇಳಿದಾರೆ ಒಂದ್ ಕಡೆ, ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ? congress ಅಧಿಕಾರ ಕೊಟ್ರೆ ಮತ್ತು ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ದಂಗೆಗಳೇ ಇರ್ತವೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು. ಏನ್ ನಾವು ಕರ್ನಾಟಕದವ್ರು ದಂಗೆ ಮಾಡೋರು ಇದೀವ? ನೀವೆಲ್ಲ ದಂಗೆ ಮಾಡ್ತೀರೇನ್ರಿ?
बता दें, कर्नाटक की दो सौ चौबीस सदस्यीय विधानसभा सीटों पर दस मई को मतदान होगा, जिसके नतीजे तेरह मई को आएंगे।
जातीय जनगणना पर रोक लगाने की मांग को लेकर दायर की गई याचिका पर चार मई को पटना हाईकोर्ट ने फैसला सुना दिया है और पटना हाईकोर्ट ने जातीय जनगणना पर अंतरिम रोक लगा दी है। चीफ जस्टिस के विनोद चंद्रन और जस्टिस मधुरेश प्रसाद की बेंच ने यह फैसला सुनाया है और इस मामले में अगली सुनवाई तीन जुलाई को होगी।
ने लोकहित याचिका पर सुनवाई कर करते जो फैसला दिए हैं, इंटरिम ऑर्डर दिए हैं कि ongoing caste based survey proceeding जो है उसको तुरंत कार्रवाई करके रोक लगाया जाए और इसकी सुनवाई, फाइनल सुनवाई तीन सात तेईस को मुकर्रर की गई है।
दरअसल बिहार सरकार द्वारा जाति के आधार पर जनगणना के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी, जिसके बाद इस फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने दखल देने से इनकार कर दिया था और कहा था कि याचिकाकर्ता हाई कोर्ट का रुख करे। तो वहीं इस मामले में बिहार के सी एम नीतीश कुमार की भी प्रतिक्रिया सामने आई है।
और सब लोगों की राय से भाई एक साथ बैठ के तय हुआ और हम लोगों ने किया कि सबका तो गिनती भी हो जाए और दूसरी बात है कि आर्थिक स्थिति की हो जाए, कोई किसी भी जाति का हो, किसी भी समुदाय का हो, सबका कर रहे हैं ना हम लोग जी। तो हम लोग तो किसी सबके हित में कर रहे हैं। अब पता नहीं इसका विरोध।
कुमार की सरकार फेलियोर है।
उधर बिहार bjp के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने एक बार फिर से नीतीश कुमार पर निशाना साधा है।
हम लोगों ने तो साफ तौर पर कहा कि नीतीश कुमार की सरकार फेलियोर है। अपने डिसीजन को यदि कोर्ट में साबित नहीं कर सकती है तो ऐसी सरकार को नीतीश कुमार को इस्तीफा करना चाहिए।
तो वहीं जातीय जनगणना पर आर जे डी और जे डी यू के नेताओं की भी प्रतिक्रिया सामने आई है।
विधानमंडल का सर्वसम्मत प्रस्ताव सर्वदलीय सहमति के आधार पर संवैधानिक प्रावधान के तहत जाति गणना का नीतिगत फैसला और ऐसी स्थिति में माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा तत्काल अंतरिम आदेश पारित किया जाना और यह इस निर्देश के साथ कि जो भी डेटा संग्रह हुआ है उसको प्रिजर्व रखा जाए, तो निश्चित रूप से ये तात्कालिक आदेश है। इसके राजनीतिक निहितार्थ जो भी निकाल रहे हैं वो सर्वदलीय जो फैसला है, जो विधानमंडल का सर्वसम्मत प्रस्ताव है, उसको गंभीरता से राजनीतिक चश्मे से जरूर देखना चाहिए।
जातीय जनगणना को लेकर के माननीय उच्च न्यायालय का जो फैसला आया है उसका हम सम्मान करते हैं। माननीय न्यायालय के फैसले पर तो कोई टीका टिप्पणी नहीं की जा सकती है, लेकिन जो अगली तिथि दी गई है उसमें अंतिम फैसला होगा तो देखा जाएगा। सरकार ने अपना पक्ष रखा और जातीय जनगणना क्यों जरूरी है ये भी सरकार ने बताया, लेकिन माननीय न्यायालय के फैसले का हम सम्मान करते हैं और आगे जो भी होगा सरकार अपना पक्ष रखेगी।
आपको बता दें कि याचिका में कहा गया है कि जाति आधारित जनगणना में लोगों की जाति के साथ साथ उनके कामकाज और उनकी योग्यता का भी ब्यौरा लिया जा रहा है। ये उनकी गोपनीयता की आधार का हनन है। याचिका में कहा गया कि राज्य सरकार को जाति जनगणना कराने का संवैधानिक अधिकार नहीं है और साथ ही इस पर खर्च हो रहे पाँच सौ करोड़ रुपए भी टैक्स के पैसों की बर्बादी है।
कि ऑनगोइंग कास्ट।
उत्तर प्रदेश की राजधानी को कब से नगर निकाय चुनाव का इंतजार था, जिसका चार मई को पहला चरण संपन्न हुआ, यानी कि पहले चरण का मतदान पूरा हुआ। ऐसे में प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गोरखपुर में मतदान किया और सभी लोगों को आगे भी मतदान करने की अपील की।
चार मई को इतना सुहावना मौसम, ये वास्तव में नगरीय सरकार भी अच्छी चुने, मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर सके, इसके लिए इसे मैं ईश्वर की विशेष कृपा मानता हूं।
केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ ने अपने परिवार के साथ लखनऊ के विपुल खंड पहुंचे, जहां पर उन्होंने मतदान किया।
कि वो अपना मतदान निश्चित रूप से करें। स्वस्थ लोकतांत्रिक व्यवस्था में यह अपेक्षा की जाती है कि सभी लोग मतदान के दिन अपने अपने अपना अपना मतदान करें। मैं यही सबसे अपील करना चाहता हूँ।
वहीं लखनऊ में ही यू पी के डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक ने भी वोट दिया।
लखनऊ सहित सभी स्थानीय निकाय नगर निगमों के लोगों से मैं अपील करता हूं, कृपया कानून के राज को और मजबूती देने के लिए, राष्ट्र के प्रति समर्पित भावना से काम करने के लिए, भारत माता के प्रति समर्पित भावना से काम करने के लिए हमें अपना आशीर्वाद प्रदान करें।
लखनऊ में ही बी एस पी सुप्रीमो मायावती ने भी वोट डाला और कहा कि बी एस पी बेहतर ढंग से चुनाव लड़ रही है।
हमारी पार्टी ये चुनाव अकेले अपने बलबूते पर पूरी तैयारी और दमदारी के साथ लड़ रही है। हमें पूरा भरोसा है कि हमारी पार्टी को अच्छा रिस्पांस मिलेगा, अच्छा रिजल्ट आएगा हमारी पार्टी का।
भी चुनाव कितनी शांति
लखनऊ में ही bjp नेता महेंद्र सिंह ने मतदान किया और चुनाव में जीत का दावा भरा।
चुनाव, लेकिन कहीं से हर बूथ पर कमल का फूल खिलने वाला है। सभी सीटों पर बम्पर विजय होने वाली है, क्योंकि हर किसी को पता है कि उत्तर प्रदेश भारत के लिए और दुनिया के लिए एक मॉडल बन रहा है। विकास का और सुशासन का और चतुर्दिक विकास की आंधी उत्तर प्रदेश में चल रही है।
वहीं समाजवादी नेता शिवपाल यादव ने प्रदेश के सभी मतदाताओं को वोट डालने की अपील की।
इसलिए जितना हो गया है, इस भ्रष्ट सरकार को अब हटाने की ज़रूरत है। तो पूरी तरह से इस भ्रष्ट सरकार से परेशान जनता हो चुकी है, तो इसलिए हटाना बहुत ज़रूरी है।
तो उधर जिला अधिकारी सूर्यपाल गंगवार ने मतदान केंद्रों का जायजा लिया।
लगभग सब जगह पर ई वी एम्स जहां शिकायत आ रही थी वहां ठीक कर दी गई हैं, वहां जहां रिप्लेस होना था रिप्लेस कर दी गई हैं और अब मतदान सुचारू चल रहा है। यहाँ कंट्रोल रूम से शुरुआती दौर में सभी जगह नजर बनाई गई थी कि सारे सेक्टर मजिस्ट्रेट्स और पीठासीन अधिकारियों का समन्वय रहे, कहीं कोई अगर दिक्कत आती है शुरुआती दौर में तो तत्काल उसे अटेंड किया जाए।
इतना ही नहीं, यू पी नगर निकाय चुनाव के पहले चरण में कुछ जगहों पर शरारती तत्वों ने हुड़दंग मचाया। हुड़दंगबाजों ने लाइन में लगे वोटर्स के साथ मारपीट भी की और पुलिसकर्मियों के साथ बदसलूकी की।
Bell icon. Never miss an update.